नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने शाओमी रेट्मी वाइवान लाइट पर म्यूजिक एप के प्रॉब्लेम को सॉल्फ कैसे कर सकते आज के इस वीडि अगर आपको प्रॉब्लेम को पूरा जरू देख लेना अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखाई तो सब्सक्राइब करके बेल आइको क्लिक जरू करें यहीं आप उनलाइन पेसा कमाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा जाके आप चेकाउट कर सकते तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते और देखते हैं यहाँ पर कैसे हमें सॉल्फ करना है म्यूजिक एप के प्रॉब्ल में उसमें क्लिक करना है और सेटिंग बर जाना है और दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा अपडेट उटोमेटिक लिक आप्शन तो उसमें जाके दोस्तों आप जो है या पर आपडेट सेलेक कर ले या तो फिर आपडेट ही डायरेक्ट कर लीजिएगा ठीक है तो एप को अपडेट वगज़रा करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखे update के बाद fix होता थे problem तो अच्छी बाद है लेकिन दोस्तो update के बाद भी अगर problem solve नहीं होते तो जाएए आपने mobile के setting पर और scroll down करके apps को open करें और उसके बाद manage app manage app पर जाके दोस्तो आपको यहापर search करना है music तो यह रहा उसके बाद दोस्तो आपको करना क्या है आपको force up करके ok करना है उसके बाद clear data पर click करके clear all data करके ok कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तो आप जाएएगा permission setting पर तो storage permission को allow कर देना है बस उसके बाद device को restart वगरा कर ले और check करके दिखे problem solve हो चुका होगा ठीक है तो simple सा method follow कर लिजे आपको कोई भी दिक्कत दुबारा से नहीं होगा और दोस्तो आज कल तो वे से भी आपको बहुत सारे music applications मिल जाएगा तो अगर दोस्तो यह application काम नहीं भी करते तो आप play store से जाके कुछ दूसरा जो है music application आप install कर सकते ठीक है जियो सावन आपको मिल जाएगा उसके बाद विंक music है ठीक है spotify भी आपको मिल जाएगा तो काफी सारे application से जिन को आप यूज़ कर सकते हैं तो आज की इस video बोटो से बस इतना है thanks for watching